नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। Maharashtra में शिवसेना को बड़ा झटका लगने वाला है क्योंकि BJP सरकार बनाने की पूरी तैयारी कर चुकी है। जिस तरीके से BJP के वरिष्ठ नेता का बयान आया था, उन्होंने दावा किया था कि दो से तीन महीने के अंदर BJP की सरकार Maharashtra में होगी और इसी के साथ जो स्थिति बनी हुई है और इसी के साथ बड़ा बयान devendra fadnavis का आ गया है। Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री devendra fadnavis ने इस मामले में उन्होंने बड़ा बयान दिया है। उनसे जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा है कि हम एक प्रभावी ऑपोजिशन के तौर पर काम कर रहे हैं, हमें सरकार, हम सरकार गिरने का इंतजार नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये सरकार अपने आप ही गिर जाएगी क्योंकि आप प्राकृतिक सरकार लंबे समय तक नहीं चल सकती है। इतिहास में जो ऐसी सरकारें रही हैं वो चार पाँच साल तक नहीं टिकी हैं। इसी के साथ उन्होंने कहा है कि वो सरकार तो चला रहे हैं, लेकिन अगर सरकार गिरती है तो उसके बाद जिस दिन सरकार गिरेगी उसके बाद हम एक वैकल्पिक सरकार देने के लिए तैयार हैं, यानी कि सरकार बनाने के लिए हम तैयार हैं। तो पूरी तैयारी BJP की तरफ से हो गई है और जिस तरीके से BJP के नेताओं के बयान आ रहे हैं उससे ये साफ नजर आ रहा है कि जो स्थिति Maharashtra में बनी हुई है उसके चलते अब BJP की सरकार वहां पर बनने वाली है। इसी के साथ आपको बता दें कुछ ऐसी चीजें भी सामने आ रही हैं और ये कहा जा रहा है कि एनसीपी और शिवसेना के बीच में सारी चीजें सही नहीं चल रही हैं। शरद पवार भले ही सरकार के पक्ष में बयान दे रहे हों, लेकिन गृह मंत्री जिस तरीके से वो आदेश देते हैं और उसके बाद प्रताप सरनाईक के खिलाफ ही ईडी जांच करती है, तो इन सब चीज़ों को लेकर बहुत सारी चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं कि कुछ ऐसा Maharashtra सरकार के अंदर चल रहा है। और यहाँ तक Congress के और एनसीपी के नेताओं की जो अंतरकला सामने आई थी, अभी तक शिवसेना के जो मंत्री हैं वो किस तरीके से बयानबाजी कर रहे थे, Congress के नेता और मंत्री जिस तरीके से बयानबाजी कर रहे थे, पोस्टर वॉर दोनों में चल रही थी, सड़कों तक लोग जो उनके नेता हैं Congress के वो उतर आए थे, विरोध प्रदर्शन हो रहे थे, कई ऐसे आरोप भी लगाए जा रहे हैं। तो इसके चलते और Maharashtra में जो स्थिति है और जिस तरीके का भ्रष्टाचार, जिस तरीके के तानाशाही, जिस तरीके की अव्यवस्था और इसके साथ ही जनता के भलाई में एक भी काम नहीं, जो फैसले लिए जा रहे हैं शिवसेना की तरफ से, चाहे वो आदित्य ठाकरे हों या फिर उद्धव ठाकरे हों, वो साफ-साफ दिखाते हैं कि जनता के भलाई में नहीं है। तो जनता अब ये नहीं चाहती कि ये सरकार और दिनों तक टिके, क्योंकि अब बहुत हो गया। जिस तरीके की तानाशाही उन लोगों ने देखी है, अब इससे ज़्यादा नहीं बर्दाश्त कर सकते। किस तरीके से लोगों पर सिर्फ और सिर्फ सरकार की आलोचना करने के बाद केस हो जाता है, किसी का मुंडन करा दिया जाता है तो किसी पर अटैक किए जाते हैं, किसी को दस लाख का जुर्माना भरना पड़ता है सिर्फ इसलिए क्योंकि सरकार की आलोचना की या सरकार की किसी से तुलना कर दी। अब ये जो है वो लोकतंत्र में होता ही रहता है, लेकिन ऐसा Maharashtra में नहीं है, वहाँ पर लोकतंत्र नहीं बचा हुआ है। BJP और बाकी जो वहाँ पर राज ठाकरे हैं वो लगातार इसका विरोध करते आए हैं।
राज्यपाल से मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन शिवसेना के ही नेता जो हैं वो राज्यपाल से मुलाकात करने जाते हैं और उद्धव ठाकरे को लेकर कई आरोप लगाते हैं, उद्धव ठाकरे पर निशाना साधते हैं। इसका मतलब शिवसैनिक भी नाराज चल रहे हैं। तो अब ये देखना होगा कि BJP ने किस तरीके की तैयारी की है और किस तरीके से सरकार बनती है, क्योंकि दावे तो बहुत पहले से किए जा रहे थे और कई बार हमने आपको दिखाया कि स्थिति बनी हुई है और सरकार वहां पर गिर सकती है और दूसरी BJP की सरकार बन सकती है। राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग की गई थी, लेकिन अभी तक राष्ट्रपति शासन लागू नहीं हुआ है। तो BJP जिस तरीके से दावे कर रही है, अब ये देखना होगा कि क्या Maharashtra में दो तीन महीने से पहले सरकार BJP की बनती है या फिर शिवसेना की ही सरकार रहती है। वैसे ये तो तय है कि आने वाले दिनों में जो अगला चुनाव होने वाला है विधानसभा का, उसमें तो BJP को ही जीत मिलेगी और BJP की ही सरकार बनेगी, लेकिन उससे पहले अगर सरकार गिरती है तो BJP की सरकार बन सकती है। इसी के साथ आपको बता दें कि अभी कुछ दिन पहले ही संजय राउत ने जिस तरीके की बयानबाजी की है, इससे पहले संजय राउत और devendra fadnavis की मुलाकात हुई थी और उसके बाद devendra fadnavis का रुख जो थोड़ा नरम पड़ गया था। क्यों हुआ था इसको लेकर लोग सवाल पूछ रहे थे, लेकिन उसके बाद कार्यकारिणी की बैठक में जिस तरीके से devendra fadnavis ने सरकार पर निशाना साधा, संजय राउत उद्धव ठाकरे को लेकर जमकर हमला बोला और लगातार वो सरकार पर निशाना साध रहे। कोई भी मामला हो या फिर भूमि घोटाला हो या फिर जिस तरीके से बिजली घोटाला सामने आया और वहीं पर जो भ्रष्टाचारी उनके नेता सामने आ रहे हैं उसको लेकर लगातार वो हमला बोल रहे हैं। इससे ये साफ नजर आ रहा है कि Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री devendra fadnavis सरकार गिराने और अपनी सरकार बनाने की जुगत में लगे हुए हैं। अब devendra fadnavis जो सरकार पर हमला कर रहे हैं लगातार, और संजय राउत ने जो कुछ भी हिंदुत्व को लेकर बोला है, बीएमसी चुनाव को लेकर जिस तरीके से दोनों में वार पलटवार हुआ है, इससे ये साफ नजर आ रहा है कि नज़दीकियां जो संजय राउत और devendra fadnavis की थी वो खत्म हो चुकी हैं और जो मुलाकात हुई थी शायद शायद वहां पर बात नहीं बनी है और इसीलिए इस तरीके के आरोप लग रहे हैं। वैसे इससे पहले कहा जा रहा था कि दोनों ने बातचीत की और इसीलिए devendra fadnavis थोड़े नरम पड़े हुए हैं, लेकिन किरीट सोमैया, इसी के साथ नारायण राणे और वहीं पर राम कदम ने मुद्दों को जिस तरीके से उठाया है और ये कहा जा रहा था कि devendra fadnavis के ही कहने पर राम कदम ने ये सारे मुद्दे उठाए हैं, तो devendra fadnavis इंतजार कर रहे थे कि जब चीज़ें खुलकर सामने आएंगी उसके बाद सरकार पर हमला करेंगे और सरकार बनाने के लिए हम दावे पेश करेंगे। अब जो ईडी के तरफ से कार्रवाई की गई है प्रताप सरनाईक पर, उसको लेकर पहले तो शरद पवार, संजय राउत और प्रियंका चतुर्वेदी ने बहुत सारे आरोप केंद्र सरकार पर लगाए कि केंद्रीय एजेंसियों का गलत उपयोग किया जा रहा है। इसी के साथ संजय राउत ने यहाँ तक कह दिया कि BJP के जो लीडर हैं उनकी सूची मेरे पास है। अब इसको लेकर हमला बोला है devendra fadnavis ने किरीट सोमैया के खुलासे के बाद कि प्रताप सरनाईक पर जो कार्रवाई हो रही है उनकी सरकार की ही वजह से हो रही है। तो यहाँ पर ये चीज़ें भी निकल कर सामने आ रही हैं। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये जो मामला सामने आ रहा है, गृह मंत्रालय पास है एनसीपी के, तो एनसीपी इस मामले में शिवसेना को फंसा रही है और कहीं ना कहीं ये चीज़ें निकल कर आ रही हैं कि फिर से अजीत पवार BJP के साथ मिलकर सरकार बना सकते हैं। अब ऐसे ऐसी खबरें आ रही हैं, अब ये देखना होगा कि ये सही है या फिर गलत है। लेकिन जो सूची की बात संजय राउत कर रहे थे कि BJP के जो नेताओं की सूची है वो मैं ईडी को देने वाला हूं, इस पर devendra fadnavis ने करारा हमला संजय राउत पर बोला। उन्होंने कहा है कि मैं इंतजार कर रहा हूं कि कब वो BJP के नेताओं की सूची ईडी को सौंपेंगे। devendra fadnavis का ये बड़ा बयान सामने आया है और इससे पहले जो छापेमारी हुई थी और जिस तरीके से गिरफ्तारी हुई, जिस तरीके के खुलासे हुए हैं, उसको Maharashtra सरकार ने राजनीतिक प्रतिशोध करार दिया था और इसमें बहुत सारे लंबे लंबे बयान दिए गए थे। लेकिन अब सच्चाई जानने के बाद उन लोगों को भी ये लग रहा है कि ये सारी चीज़ें जो की गई हैं वो सरकार की ही गलती है या फिर उन्होंने दूसरों के लिए ये गड्ढा खोदा था जिसके बाद खाई में खुद ही गिर रहे हैं। और प्रताप सरनाइक जो उद्धव ठाकरे के बेहद करीबी हैं, उनकी सच्चाई लोगों को पता चल रही कि ऑटो रिक्शा चलाने वाला किस किस तरीके से करोड़ों का मालिक बन गया। 800 प्रतिशत की बढ़ोतरी सिर्फ 10 सालों में हुई है। एक करोड़ की संपत्ति उनके पास है। अब इसके साथ ही हम आपको बता दें कि फडणवीस ने जिस तरीके की बयानबाजी की है, जिस तरीके से उन्होंने बयान दिया है कि मैंने राउत को सूची भेजने की चुनौती दी थी और वो सूची भेजेंगे, हम इसका इंतज़ार कर रहे हैं। शिवसेना Maharashtra नहीं है और उनकी पार्टी ने पाँच वर्षों के शासनकाल में राज्य की पहचान की रक्षा के लिए काम किया है। इसी के साथ उन्होंने शिवसेना पर आरोप लगाया है कि जो लोग भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हैं वो Maharashtra द्रोही हो जाते हैं, शिवसेना उन पर ठप्पा लगा देती है। इसी के साथ फडणवीस ने कहा है कि किसी के कहरे मात से कोई Maharashtra द्रोही नहीं हो सकता। जब उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप लगाए जाते हैं तो उस व्यक्ति को Maharashtra द्रोही कह देते हैं। आपने देखा ये बहुत ही ज़्यादा चलन में है Maharashtra में। अगर कोई भी शिवसेना पर सवाल खड़ा करता है या फिर शिवसेना को हटाने की बात कहता है तो वो Maharashtra की अस्मिता, वो Maharashtra द्रोही करार कर दिए जाते हैं, चाहे वो अर्नब गोस्वामी हों या फिर इसके साथ ही कंगना रनावत हों या devendra fadnavis ने शिवसेना का झंडा उतारने की बात कही थी, उसके बाद उन्होंने कहा था कि जलकर भस्म हो जाएंगे। बड़ी बड़ी बातें सामना में संजय राउत ने लिखी थी। तो जिस तरीके की बयानबाजी संजय राउत करते हैं उसे वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं होता है, क्योंकि उनके जो बयान होते हैं वो बिल्कुल हवा में तीर मारने जैसा है, किसी का कोई मतलब नहीं होता, कोई अर्थ नहीं होता, बस उनको बोलने से मतलब है, उन्हें सामना में लिखने से मतलब है कि कुछ भी लिखा जाए। सच्चाई तो वो लिख नहीं पाते कि जो Maharashtra सरकार की नाकामियां हैं, जिस तरीके से वहाँ पर समस्याएं बढ़ी हैं, किसानों की समस्याएं हैं, बिजली घोटाला सामने आ रहा है, बड़े बड़े घोटाले सामने आ रहे हैं, लेकिन उन सब पर वो एक भी शब्द नहीं लिखते। वो लिखते हैं कंगना रनावत पर कि उखाड़ दिया, उनका ऑफिस तोड़ दिया। वो संजय राउत जो अपने आप को बहुत ही महान बताते हैं, जिस तरीके से वो Maharashtra की अस्मिता को लेकर चलते हैं, मुंबा देवी को लेकर चलते हैं, वो किस तरीके की तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, वो किस तरीके से गुणगान गाते हैं इंदिरा के और नेहरू के, तो इन सब चीज़ों को देखकर लगता है कि विचारधारा से तो वो अपनी विचारधारा को छोड़कर तो आ ही गए हैं। इसके साथ ही वो जहां पर पहुंचे हैं वो सोनिया सेना बन चुके हैं और इसीलिए इन पर इस तरीके की चीज़ें जो जनता द्वारा कही जाती हैं वो सेम ही सेम लागू होती हैं, चाहे बाबर सेना या फिर सोनिया सेना। अब जब ये सारी चीज़ें उन उन पर कही जाती हैं तो वो Maharashtra की अस्मिता से जोड़कर ये कहते हैं कि Maharashtra का अपमान कर दिया। devendra fadnavis को लेकर उन्होंने जिस तरीके से सामना में लिखा था कि अगर आप झंडा उतारोगे तो आप भस्म हो जाओगे और आप कहते हो कि हम यहाँ से झंडा उतार कर रहेंगे, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आप खिलवाड़ कर रहे हो Maharashtra की अस्मिता से, इतने सालों तक ये झंडा लहरा रहा है और लहराता रहेगा। तमाम ऐसी चीज़ें लिखी गई थी, लेकिन बौखलाहट सामने आई कि किस तरीके से उसके बाद ही उन्होंने इमरजेंसी बैठक बुलाई और उस पर मंथन किया कि अब तो जो आने वाला 2022 का बीएमसी का चुनाव है वो तो हम हारने वाले हैं, लेकिन इस बात को लेकर भी उनको मंथन कर लेनी चाहिए कि विधानसभा चुनाव में किस तरीके की करारी हार शिवसेना की होने वाली है।